हेलो फ्रेंड्स, आज मैं फिर से आप लोगों के सामने एक बहुत ही टेस्टी रेसिपी लेकर आई हूँ, जिसका नाम है Crispy Potato Bites. यानी ये हम बनाएँगे आज आलू से और ये बहुत ही सुपर टेस्टी Snacks होता है टी टाइम के लिए। तो ये Snacks हमने बनाया है बारिश के सीज़न में, जब बारिश हो रही हो तो ये Snacks बनाइए, खाइए, इंजॉय कीजिए। बहुत ही टेस्टी बनते हैं, बहुत ही कम सामान में बनते हैं और आपको मैं दिखा रही हूँ ये कितने बढ़िया दिख रहे हैं। ये देखने में जितने ज़्यादा सुंदर हैं उतने ही ज़्यादा टेस्टी हैं और मैं आपको दिखाती हूँ ये कितने ज़्यादा क्रिस्पी बने हुए हैं। देखिए, वाओ! तो ये क्रिस्पी सा Snacks देखते हैं हमने कैसे तैयार किया है। आपके घर में जो ही कुछ एक दो चीज़ें हैं उसी से बन जाएगा, बाहर से कुछ भी लाने की झंझट नहीं है। तो चलिए शुरू करते हैं हमारी आज की रेसिपी। इस तरीके का Crispy Potato Snacks बनाने के लिए हमने यहाँ तेल गरम किया है कढ़ाई में दो चम्मच। इसमें हम डालेंगे अदरक और लहसुन का पेस्ट, यानी कि ये हमने ग्रेट करके लिया है कूटा हुआ अदरक लहसुन। आप पेस्ट बनाकर डाल सकते हैं या फिर आप इसको ग्रेट करके भी ले सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे ग्रेट करके लिया है, ये ज़्यादा बढ़िया होता है। थोड़ी देर भून लेंगे ताकि इसका एक कच्चापन निकल जाए। उसकी एक जो स्मेल होती है, बहुत स्ट्रॉन्ग स्मेल होती है लहसुन की प्याज की, तो ये अदरक लहसुन की स्मेल थोड़ी कम हो जाए। इसके अलावा यहाँ पे हम डाल देंगे कुटी हुई लाल मिर्च और स्वाद अनुसार नमक। जितना आप बना रहे हैं उस हिसाब से आप नमक डाल लीजिएगा। नमक अभी डाल देंगे तो अच्छे से मिक्स हो जाएगा। तो दो कप पानी डाल रही हूँ मैं यहाँ पे और इसी कप से मैं आज सारा मेज़रमेंट करूँगी। दो कप हमने यहाँ पे पानी इस्तेमाल किया है। इसको अच्छी तरीके से मिला देंगे और ज़रा सा इसको गर्म होने देंगे। पानी लाइटली बहुत हल्का हल्का सा गर्म हो गया है। अब हम इसमें डालेंगे चावल का आटा। तो ये चावल का आटा घर पे बनाया हुआ है, इसको मैं यहाँ पे इस्तेमाल कर रही हूँ डेढ़ कप के करीब। तो मैंने पहले यहाँ पे एक कप चावल का आटा डाल दिया है। इसे अच्छे से मिक्स करने के बाद हम वापस से आधा कप आटा और डाल देंगे। दो कप पानी डाला था, डेढ़ कप चावल का आटा डाल दिया है हमने। तो फ्रेंड्स, अगर चावल का आटा आप घर पे बनाना चाहते हैं तो सिंपली आटा बनाने के लिए चावल को अच्छे से धुल लीजिए और इसको सुखा लीजिए, चाहे पंखे में सुखा लीजिए आप दो से तीन घंटे के लिए या फिर धूप में सुखा लीजिए और फिर उसे अच्छी तरीके से ग्राइंडिंग जार में पीस लीजिए और उसको छन्नी से छान लीजिए। चावल का आटा आपका परफेक्टली बन जाएगा। तो ये देखिए, ये डो हमारा अच्छा तैयार हो गया है। इस तरीके से कढ़ाई छोड़ रहा है, बिल्कुल परफेक्ट है। अब हम यहाँ पे गैस को ऑफ कर देते हैं और इस डो को हम निकाल लेते हैं किसी प्लेट या मिक्सिंग बॉल में।
तो इस डो को हमने यहाँ इस प्लेट में ट्रांसफ़र कर लिया है और इसको इसी तरीके से बिल्कुल एक मिनट छोड़ देंगे ठंडा होने के लिए। एक मिनट हो गया है और ये थोड़े से ठंडे भी हो गए हैं, बिल्कुल पूरा ठंडा नहीं करना है, बस हाथ से छूने लायक हो जाए। अब हम इसमें डाल रहे हैं अजवाइन और साथ में यहाँ पे मैं डाल रही हूँ कस्तूरी मेथी, इसको क्रश करके डाल दिया हमने। इसके अलावा इसमें मैं डाल रही हूँ आधा छोटी चम्मच गरम मसाला और आधा छोटे चम्मच चाट मसाला। ये इतने मसाले बहुत परफेक्ट हैं। इसमें डाल रही हूँ मैं ग्रेट किए हुए दो से तीन बड़े आलू। अब इसको हम चम्मच से थोड़ा सा मिक्स कर लेंगे क्योंकि अगर अंदर से थोड़ा सा डो गर्म भी है तो हाथ से चले ना। और थोड़ा सा मिक्स करने के बाद फिर हम इसको हाथ से मिक्स करेंगे। इसको अच्छी तरीके से हम जैसे आटा लगाते हैं बिल्कुल उसी तरीके से गूंदते हुए लगा लेना है। तो अगर आपको ज़रूरत लगे तो आप थोड़ा सा आलू बढ़ा सकते हैं, बाकी इतना मेज़रमेंट बिल्कुल परफेक्ट है। तो ये देखिए हमने इसका एक अच्छा डो लगा लिया और इसका डो बहुत ही आसानी से बन जाता है। इसके मैं दो पार्ट कर लेती हूँ ताकि इसको आगे असेंबल करने में, बनाने में आसानी रहे। तो एक पार्ट से हम पहले बना लेते हैं अपने Potato Bites. तो यहाँ पे हमने ले लिया है एक चकला और इस पर हम इसको इस तरीके से रोल कर लेंगे हाथ से। और ये देखिए बिल्कुल इस तरीके से हो गया रोल। अब हम इसको कट कर लेंगे। कट करने से होता क्या है कि सारी चीज़ें, सारे बाइट्स सिर्फ एक साइज़ के बनेंगे, इसमें छोटा बड़ा नहीं होगा। और एक साइज़ की चीज़ें होती हैं तो वो ज़्यादा ही अच्छी लगती हैं देखने में भी और खाने में भी अच्छा ही लगता है। तो इस तरीके से हमने कट लगा लिया है ताकि सभी को एक साइज़ का बना सकें। इसको हाथ से उठाकर गोल करेंगे और बिल्कुल जिस तरीके से रोटी के लिए हम लोई बनाते हैं ऐसे बनाकर इसको हम स्क्वायर शेप दे देंगे। ये देखिए उंगलियों की हेल्प से ये बहुत ही आराम से बन जाएंगे और इसमें कोई डरने की बात नहीं, ये तेल में बिल्कुल नहीं फटने वाले हैं। मैं आपको आगे दिखाती हूँ ये कितने बढ़िया बनते हैं। ये देखिए बन गया एक स्क्वायर शेप। तो आप इसको शेप भी अपने मनपसंद हिसाब से दे सकते हैं, जैसा आप चाहें। तो मैं यहाँ पे स्क्वायर शेप बना रही हूँ, इसको रख देंगे। एक और मैं बना लेती हूँ। इस तरीके से हाथ से गोल करते हुए, अगर हाथ में आपके चिपक रहा है तो थोड़ा सा आप तेल वगैरह लगा लें जिससे थोड़ा सा चिपके नहीं। और फिर इस तरीके से इसको स्क्वायर शेप दे लेंगे। ये देखिए बिल्कुल परफेक्टली बन गया। इसी तरीके से सभी को हमें तैयार कर लेना है। और ये देखिए देखने में कितने ज़्यादा सुंदर। और यहाँ पे हमने सभी को बनाकर तैयार कर लिया है। तो बस ये देखिए चार से पाँच मिनट में ये सभी हमने बनाकर तैयार कर लिया है। तो चलिए इसको फ्राई करने चलते हैं। फ्रेंड्स उसके पहले अगर आपको हमारी रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दिया करिए और चैनल को पहली बार देख रहे हैं तो सब्सक्राइब करके बेल बटन को भी प्रेस कर लीजिएगा ताकि आपको इस तरीके की वीडियो रोज़ मिलती रहे। तो चलिए अब फ्राई करने चलते हैं। और फ्राई करने के लिए यहाँ पे हमने गरम किया है तेल। मीडियम फ्लेम पर तेल को गरम करेंगे और एक एक Potato Bites को हम तेल में डाल देंगे।
इस तरीके से। और जब ये एक साइड अपने आप से सिक जाएँगी तो ये बिल्कुल तेल से ऊपर तैरने लग जाएँगी। तो ये देखिए, ये नीचे से काफ़ी अच्छी सिकी हुई लग रही हैं क्योंकि ये कढ़ाई में बिल्कुल चिपकी हुई नहीं है। जब आप शुरू में इसे डालेंगे तो थोड़ा सा चिपकी रहेंगी, लेकिन जब ये अपने आप से नीचे से पक जाएँगी तो अपने आप कढ़ाई छोड़ेंगी और ये ऊपर तैरने लगती हैं। तो जब आपको लगे कि अब ऊपर ये तैर रही हैं, ज़रा ज़रा सी चम्मच से हिलाकर देख लें, तो फिर इन्हें हम टर्न कर लेंगे, यानी कि पलट लेंगे। ये देखिए, बिल्कुल इसी तरीके से दो से तीन बार पलटते हुए हम इसको पका लेंगे। बाकी सारी चीज़ें हमारी आटा भी पका हुआ है, आलू भी पकी हुई है। इसे थोड़ा सा क्रिस्पी करने के लिए हम फ्राई कर रहे हैं ताकि टेस्ट अच्छा आ जाए और क्रिस्पीनेस आ जाए। ये देखिए अच्छे से फ्राई हो गए हैं। अब हम इनको इस छन्नी में निकाल लेते हैं और आप इसे देखेंगे ना, ये बिल्कुल भी अपने अंदर तेल ऑब्जॉर्ब नहीं करता है। बहुत ही मतलब आप तेल में तो फ्राई करेंगे लेकिन एकदम ज़ीरो ऑयल नाश्ता होता है आपका ये। तो ये देखिए यहाँ पे हमने निकाल लिया है। बिल्कुल इसी तरीके से हम अपना दूसरा बैच भी फ्राई कर लेंगे। तो एक एक करके हम सबको डाल देते हैं और फिर जैसे ही ये थोड़ा सा फ्राई हो जाएँगे एक साइड, हम इसको पलट कर दूसरे साइड से फ्राई कर लेंगे। और ये देखिए सभी को तेल से हम बाहर निकाल लेंगे। तो ये रेसिपी कैसी लगी फ्रेंड्स, आप कमेंट सेक्शन में आप कमेंट ज़रूर करिएगा और आप कौन सी और रेसिपी देखना चाहते हैं प्लीज़ उसको भी बताइएगा ताकि मैं आप लोगों के लिए कुछ अच्छी अच्छी और न्यू रेसिपी भी ला सकूँ। तो ये देखिए, चलिए हम इसको प्लेट में निकाल लेते हैं। तो हम इसको हम निकाल लेते हैं प्लेट में और ये देखिए देखने में कितने ज़्यादा सुंदर और कितने ज़्यादा टेस्टी लग रहे हैं। मेरे मुंह में तो पानी आ रहा है। आप चाय बनाइए, चटनी लीजिए और बस शुरू हो जाइए इसको खाने के लिए। ये देखिए देखने में कितने ज़्यादा सुंदर हमारा ये Potato snacks लग रहा है। लग रहा है ना मज़ेदार। चलिए मैं आपको एक बार इसका क्रिस्पीनेस दिखा देती हूँ और फिर आपको इसको तोड़कर भी दिखा देती हूँ कि बाहर से कैसे हैं और ये अंदर से कैसे लग रहे हैं। तो ये देखिए, चलिए इसको हम देख लेते हैं एक बार। ये देखिए साउंड इसका देख रहे हैं कितना बढ़िया है, बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी और कुरकुरा। इसको तोड़कर देखते हैं। ये देखिए कितने ज़्यादा बढ़िया। तो फ्रेंड्स उम्मीद करते हैं आप सभी को हमारी ये रेसिपी पसंद आई होगी। तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। मिलते हैं एक और वीडियो के साथ।